Hi everyone, first of all good morning to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे important governor general and viceroy of India. So काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा। इसके रिलेटेड मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर गवर्नर जनरल की बात करें तो ये आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको पर्टिकुलर एक इवेंट दिया जाएगा, एक पर्टिकुलर एक ऐसी इंसिडेंट दिया जाएगा, उसके बारे में पूछा जाएगा कि उस टाइम में गवर्नर जनरल कौन थे। तो इस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल को हम डिस्कस करेंगे जो कि कई बार एग्जाम में इसके क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो viceroy of India important governor general, इसमें हम डिस्कस करेंगे किस तरीके से पहले गवर्नर जनरल फिर Viceroy, तो हम इसमें डिटेल में आज हम डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा उन सभी एग्जाम्स के लिए। अगर आप, अगर बात करें JKSSB exams की, तो JKSSB exam में भी इस वीडियो के रिलेटेड मैं आपको बताना चाहूँगा, गवर्नर जनरल के साथ आपकी एक हिस्ट्री भी इसमें कवर हो जाएगी। इसमें हम हिस्ट्री के कुछ पार्ट्स को डिस्कस करेंगे, उसमें आप देख सकते हैं कि उस टाइम में कौन-कौन से गवर्नर जनरल थे, उसमें आपकी हिस्ट्री भी इसमें कवर हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, जहां पे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा governor general and viceroy of India के बारे में। देखिए, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की अगर बात करें तो ये 1773 से स्टार्ट होता है और 1833। तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी भारत में आई हुई थी, उसके बाद उन्होंने कंट्रोल किया बंगाल को, और उस पोस्ट का नाम था, जिस पोस्ट के थ्रू उन्होंने कंट्रोल किया उस पोस्ट का नाम था governor general, governor of Bengal, governor general of Bengal, ठीक है। तो जहां पे आप देख सकते हैं 1773 से लेके 1833, ठीक है। उसके बाद जो फर्स्ट गवर्नर बने, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बने, ये थे रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अब जो दूसरी प्रेसिडेंसी की बात करें तो बॉम्बे और मद्रास इनके जो थे अपने गवर्नर थे, अपने गवर्नर थे इनके, ठीक है। इस तरीके हैड their own governor. उसके बाद बात करें, एक एक्ट पास किया गया रेगुलेटिंग एक्ट 1773, जो थी पोस्ट थी गवर्नर की, उसको कन्वर्ट करके क्या कर दिया गया, into governor general of Bengal. तो पहले आप देख सकते हैं गवर्नर ऑफ बंगाल था, मगर एक एक्ट आया रेगुलेटिंग एक्ट 1773, और उसमें पोस्ट जो थी गवर्नर, गवर्नर ऑफ बंगाल की, उसको कन्वर्ट करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कर दिया गया। फिर बात करें first governor general of Bengal की बात करें तो Warren Hasting, first governor of Bengal की बात करें तो रॉबर्ट क्लाइव, और first governor general of Bengal की बात करें तो वॉरेन हेस्टिंग। तो इस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके बाद इसी एक्ट के through governor of Bombay and Madras worked under the governor general of Bengal. तो देख सकते हैं काफी इंपॉर्टेंट है सारी की सारी जो है आपको। नेक्स्ट बात करते हैं गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। अब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का कंसेप्ट कहां से आया? देखिए, एक चार्टर एक्ट आया 1833 के अंदर, पोस्ट जो थी post name governor general of Bengal, ठीक है, governor general of Bengal second number पे आया। अगेन इसको कन्वर्ट किया गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में। देख सकते हैं, पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, पहले इसको गवर्नर ऑफ बंगाल बोला जाता था, फिर एक एक्ट आया 1773, इसमें गवर्नर ऑफ बंगाल को कन्वर्ट करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कर दिया गया। फिर उसके बाद जो था चार्टर एक्ट आया 1833 के अंदर, उसमें जो पोस्ट थी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की, उसको अगेन कन्वर्ट किया और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कर दिया। और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन थे? विलियम बेंटिक। इस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं।
ये जो पोस्ट थी मेनली ये एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस के लिए थी और reported to the court of director of the East India Company. ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जितनी भी मैं स्लाइड्स में आपको बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करेंगे Viceroy. देखिए रिवोल्ट होता है 1857 का। 1857 का एक रिवोल्ट आप देखते हैं, बहुत ज़्यादा उसमें जो है, अ, संख्या में हर जगह आपको रिवोल्ट देखने को मिलता है। जो कंपनी रूल था, कंपनी रूल को अबॉलिश किया गया और इंडिया जो है डायरेक्ट कंट्रोल में आ गई किसकी, ब्रिटिश क्राउन के, ठीक है। जो ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल था, जहां पे इसका ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल जहां पे खत्म हो जाता है और डायरेक्ट कंट्रोल में आती है इंडिया ब्रिटिश, ब्रिटिश क्राउन के अंदर। गवर्नमेंट ऑफ जो इंडिया एक्ट था 1858, इसमें पास किया गया और चेंज किया गया पोस्ट जो थी governor general of India, governor general of India की जो पोस्ट को फिर 1858 के अंदर इसको चेंज करके Viceroy of India कर दिया गया। तो देख सकते हैं आपने कंफ्यूज नहीं होना, 1858 के बाद जब भी हम इसमें पढ़ेंगे तो आपने उसको Viceroy कंसीडर करना है। पहले गवर्नर होगा, फिर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, फिर governor general of India, then viceroy of India. और जो Viceroy था, पहला Viceroy, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। Viceroy जो था अपॉइंटेड किया था डायरेक्टर किसके, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, और फर्स्ट Viceroy जो था वो थे लॉर्ड कैनिंग। तो ये स्लाइड्स में जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो मैंने डिस्कस कर ली, गवर्नर ऑफ बंगाल से लेकर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, फिर governor general of India, then viceroy of India. अब यहाँ पे देख सकते हैं, अब बात करेंगे हम governor general of, governor general and Viceroy के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे वारन हेस्टिंग के बारे में। 1773 से लेके 1785 तक इनका जो शासन है वो चला था। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट जो है, अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स की बात करें तो एक रेगुलेटिंग एक्ट आया था इन्होंने 1773 के अंदर, फिर पिट्स इंडिया एक्ट आया 1784 के अंदर, फिर उसके बाद पहली जो फर्स्ट मरा-, मराठा बार जो हुई थी 1785 और 82 के अंदर, और ट्रीटी ऑफ सलवाई ये इन्हीं के शासनकाल में हुई थी वारन हेस्टिंग के दौरान, और सेकंड मैसूर बार जो हुई थी 1780 से लेके 84 तक, ये भी इन्हीं के। ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं, ये आप हिस्ट्री में भी इसको देखते हैं तो ये सारी की सारी चीज़ें एक तरीके से आपकी हिस्ट्री में भी ये कवर हो जाती हैं। सेकेंडली अगर बात की जाए तो लॉर्ड कॉर्नवालिस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड कॉर्नवालिस की अगर बात करें तो 1786, ठीक है, 1786 से लेकर 1793 तक इनका जो है ये, अ, गवर्नर जनरल रहे थे। उसके बाद अगर जहाँ पे बताना चाहूँगा आपको, इनके दौरान जो इवेंट्स हुए थे, जो रिजाइम इनके दौरान जो काम किए गए थे, थर्ड मैसूर बार हुई थी 1790 से लेकर 92, ट्रीटी ऑफ सेरिंगमपट्टनम ये आपकी 1792 के अंदर हुई थी, और परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल की बात करें तो 1793। ये आपको चीज़ें याद रखनी है क्योंकि क्वेश्चन आपको इसी तरीके से पूछा जाता है। परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल कब हुई थी और किसके शासनकाल में हुई थी, कौन गवर्नर जनरल था, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है आपको। लॉर्ड कॉर्नवालिस उस तरीके के दो तीन ऑप्शन और दिए जाएंगे, तो इस तरीके से आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट बात करें लॉर्ड वेलेस्ले। लॉर्ड वेलेस्ले का जो रूल रहा है, रिजाइम रहा है जो 1798 से लेकर 1805 तक। सबसे पहले इनकी बात करें तो इन्होंने सब्सिडरी अलायंस को इंट्रोड्यूस किया, सब्सिडरी अलायंस को किया इन्होंने 1798 के अंदर। फोर्थ मैसूर बार हुई थी इनके शासनकाल में, और सेकंड मराठा जो बार हुई थी ये 1803 से लेके eighteen hundred eight, अ, 1805 के अंदर, ठीक है। तो ये इन्हीं का उस समय इनका रिजाइम था, उनका शासन था, ये आप देख सकते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है।
लॉर्ड मिंटो लॉर्ड मिंटो के बारे में 807 से लेकर 813, ये आपको 1807 से 1813 तक आपको सिर्फ एक ही चीज़ याद रखनी है। एक ट्रीटी हुई थी अमृतसर के अंदर विद रंजीत सिंह, ये आपकी 1809, ये आपको याद रखनी है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर शासनकाल आता है लॉर्ड हेस्टिंग का। लॉर्ड हेस्टिंग का शासनकाल आया 1813 से लेकर 1823। बात करेंगे जहां पे एंग्लो नेपाल वार 1814 से लेकर 16 के अंदर और ट्रीटी ऑफ संग, संगुली, ठीक है, ये 1860 के अंदर। उसके बाद रॉयटरी रॉयटवरी सिस्टम को इस्टेब्लिश किया गया जे इन्हीं के शासनकाल में, इन्हीं का उस समय रिजाइम था, तो Lord Hastings. Lord William Bentinck काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 1828 से लेकर 1835। आपने बहुत बार देखा होगा हिस्ट्री में इनका सबसे पहले नाम कहाँ पे आता है, इन्होंने सती सिस्टम को खत्म किया था, सती सिस्टम को खत्म किया था 1829 के अंदर, और चार्टर एक्ट 1833। ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है अगर आपको लॉर्ड विलियम बेंटिक के ऊपर क्वेश्चन आता है। Lord Hardinge first, Lord Hardinge first की बात करें तो 1844 से लेकर 1848 तक इनका जो है रिजाइम रहा है। फर्स्ट एंग्लो सिख वार 1848, 45 और 46 के अंदर, ये आप देख सकते हैं, ये इनके दौरान हुई थी। ट्रीटी ऑफ लाहौर 1846, ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। है तो बहुत सारी चीज़ें, हमने वही चीज़ों को डिस्कस किया है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करेंगे लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी का शो रिजाइम रहा है 1848 से लेकर 1856। इन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को इंट्रोड्यूस किया। फिर वुड डिस्पैच आया 1854। इन चीज़ों को हम बाद में डिटेल में कहीं डिस्कस करेंगे जब हम हिस्ट्री को स्टार्टिंग से करेंगे। लेइंग डाउन जो फर्स्ट Railway लाइन जो है उसको बिछाया गया था, जब फर्स्ट Railway लाइन को बनाया गया था, ये कनेक्ट करती थी बॉम्बे से लेकर थाने, ठीक है, 1853। ये आपकी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, सारी की सारी जो चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। लॉर्ड कैनिंग का फिर अगर बात करें तो लॉर्ड कैनिंग आते हैं 1856 से लेके 1862 के अंदर। इनका जो सबसे पहले आप बात करते हैं 1857 के अंदर एक बहुत बड़ा रिवोल्ट, उस समय ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था। अगर बात करें, मुझे अभी याद नहीं आ रहा कौन से पर्टिकुलर एग्जाम में था, लॉर्ड कैनिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था कि रिवोल्ट जो हुआ था 1857 का, उस समय जो थे गवर्नर जनरल कौन थे, ठीक है। तो इस्टेब्लिशमेंट ऑफ तीन यूनिवर्सिटी को उन्होंने इस्टेब्लिश किया, किया, किया गया था, कैलकाटा, मद्रास एंड बॉम्बे 1857 के अंदर। फिर उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को अबॉलिश किया था, जैसे मैंने आपको बताया ईस्ट इंडिया कंपनी का 1857 के अंदर रूल खत्म हो जाता है। उसके बाद ट्रांसफर की गई थी control to the crown by the government of India act 1858 के अंदर, जो पावर थी वो ब्रिटिश क्राउन के अंदर चली गई थी। लॉर्ड लिटन, इनकी बात करें तो उनका शासनकाल रहा 1876 से लेकर 1880। सबसे पहले वर्नाकुलर प्रेस का एक्ट आया इन्हीं के दौरान, आर्म्स एक्ट आता है 1878 के अंदर। उसके बाद क्वीन विक्टोरिया जो थी उन्होंने एक टाइटल को जूम किया, जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। क्वीन विक्टोरिया ने जो टाइटल को जूम किया, किया, किया गया था केसरे हिंद, केसरे हिंद और जहाँ क्वीन ऑफ एम्परर्स, उस समय जो गवर्नर जनरल थे जो लॉर्ड लिटन, ठीक है, ये आप देख सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
लॉर्ड डफरिन की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें एक ही चीज़ आपकी डिस्कशन देखने को मिलेगी 1884 से लेकर 1888 तक इनका शासनकाल रहा है तो बहुत सारी चीज़ें, हम सिर्फ एक ही चीज़ को डिस्कस करेंगे। 1885 के अंदर national Congress, Indian National Congress जो है वो स्टैब्लिश की गई। ये उस समय जो लॉर्ड, अगर बात करें तो उस समय जो रिजाइम था वो लॉर्ड था लॉर्ड डफरिन का। लॉर्ड कर्जन की बात करें 1899 और 1905 के अंदर इन्होंने अपॉइंटमेंट किया सबसे पहले पुलिस कमीशन को 1902 के अंदर, यूनिवर्सिटीज कमीशन को किया 1902 के अंदर, फिर इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट आया 1904 और पार्टीशन ऑफ बंगाल, ये बहुत बड़ा आपने देखा होगा इंडियन हिस्ट्री में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 जो है 1905 के अंदर किया गया, ठीक है, बंगाल को दो पार्ट में डिवाइड किया गया। लॉर्ड मिंटो की बात करें तो 1905 से लेकर 1910 तक इनका शासनकाल रहा। इसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो हम डिस्कस करेंगे। स्वदेशी मूवमेंट आया 1905 के अंदर, सूरत स्प्लिट हुआ, कांग्रेस दो पार्ट में डिवाइड होती है यहाँ पे 1907 के अंदर, और इस्टेब्लिशमेंट की गई मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग जो बाद में, बाद में इन्होंने डिमांड की कि हमें अलग से एक, हमारी जो है कंट्री होनी चाहिए, अलग से हमारी आइडेंटिटी होनी चाहिए, मुस्लिम लीग 1906 के अंदर। और मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आते हैं 1909 के अंदर। ये चीज़ें आपको डिस्कस जो जितनी में मैं आपको बता रहा हूँ सभी इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड हेडिंगे फर्स्ट और सेकंड, ये सेकंड की बात कर रहे हैं हम, 1910 से लेकर 1916 तक इनका शासनकाल रहा है। और सबसे पहले इन्होंने क्या किया, पार्टीशन ऑफ बंगाल को जहाँ पे जो 1911 के अंदर इसको खत्म कर दिया, ठीक है। पार्टीशन ऑफ बंगाल जो उन्होंने बोला था कि नहीं होगा। यहाँ पे पहले अगर बात करें तो 1911 के पहले जो कैपिटल थी इंडिया की वो थी कैलकाटा। फिर 1911 के अंदर कैपिटल जो आती है वो होती है दिल्ली, दिल्ली। तो देखा होगा आपने कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था कि दिल्ली जो थी कब कैपिटल बनी इंडिया की, तो 1911 के अंदर बनी थी। इस्टेब्लिशमेंट किया गया हिंदू महासभा को, ये 1915 के अंदर। ये सारी चीज़ें आपकी इंपॉर्टेंट है एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। फिर आपके आते हैं लॉर्ड चैम्सफोर्ड। लॉर्ड चैम्सफोर्ड की बात करें तो 1916 के अंदर जाते हैं, 1916 से लेकर 1921। सबसे पहले बात करें तो लखनऊ पैक्ट आता है 1916 के अंदर। चंपारण सत्याग्रह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, 1917 के अंदर आता है। फिर रोलाट एक्ट आता है 1919 के अंदर। और जलियांवाला मास्कर के बारे में आपने सुना होगा, थर्टीन अप्रैल, थर्टीन अप्रैल 1899 के अंदर ये बहुत सारे लोग जहाँ पे मारे जाते हैं, ठीक है। लॉन्च किया गया नॉन कॉपरेशन एंड खिलाफत मूवमेंट को। ये इसी के दौरान इन्हीं के शासनकाल में ये आपको क्वेश्चन इस तरीके से पूछे जाते हैं, जैसे मैं आपको अगेन बताना चाह जा रहा हूँ कि आपको पूछा जाएगा जलियांवाला बाग जो मास्कर हुआ था उस समय गवर्नर जनरल कौन थे, तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट लॉर्ड रीडिंग 1921 से लेकर 1926 तक इनका जो शासनकाल रहा है। बात करेंगे चोरा, चोरी चोरा जो इंसिडेंट हुआ था 1922 के अंदर, जहाँ पे लोगों ने, कुछ लोगों ने क्या किया था, पुलिस स्टेशन को जला, जला दिया था। विड्रॉल किया गया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को, इसी की वजह से गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉल किया गया 1922 के अंदर। स्वराज पार्टी बनी 1922 के अंदर। ककोरी ट्रेन रोबरी, जहां भी एक ट्रेन को लूटा गया, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सारी की सारी चीज़ें लॉर्ड रीडिंग के दौरान हुई हैं।
लॉर्ड इरविन आते हैं। लॉर्ड इरविन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उन्नीस सौ उनतीस के अंदर इंडिया ने जहाँ पे लाहौर सेशन जब होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जहाँ पे पूर्ण स्वराज की ये डिमांड करते हैं। दांडी मार्च और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1930 के अंदर ये भी इनके शासनकाल में हुआ था और गांधी इरविन पैक्ट साइन किया गया था 1931 के अंदर। बात करेंगे इसके आगे लॉर्ड लिनलिथिगो, ठीक है। लॉर्ड लिनलिथिगो की बात करें तो जहाँ पे अगस्त ऑफर होता है, अगस्त ऑफर में जहाँ पे आपने देखा होगा कि इंडिया डिमांड कर रही थी एक या हमें आज़ादी जो है सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड कर रही थी, तो अगस्त ऑफर में जी एक 1948 के 40 के अंदर उसके बाद इन्होंने बोला कि सर स्टैफर्ड क्रिप्स मिशन जो आता है, उन्होंने कहा कि एक बार जो है सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाए फिर हम आपको आज़ादी दे देंगे। तो इसी के रिलेटेड है सारा। इंडियन नेशनल आर्मी को फॉर्म फॉर्मेशन होती है 1941 के अंदर, क्रिप्स मिशन आता है 1942 के अंदर, ये 1942 के अंदर क्रिप्स मिशन आया था। क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 के अंदर आता है, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है। तो देख सकते हैं जहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लॉर्ड लिन, लिनलिथिगो के दौरान ये हुई थी। फिर लॉर्ड वेवेल की बात करें 1944 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस, कैबिनेट मिशन आता है 1946, ठीक है। उसके बाद अनाउंसमेंट किया जाता है ब्रिटिश रूल को, end of British rule in India by Clement Attlee, ये 1947 के अंदर हुआ था। लॉर्ड माउंटबेटन उन्नीस से लेकर 1948 तक, रेडक्लिफ कमीशन आता है इनके दौरान 1947, और इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है सारी की सारी चीज़ें। और लास्ट में अगर बात करें तो सी राजा गोपालाचार्य 1948 से लेकर 1950, अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले और लास्ट कौन से इंडियन GOVERNOR-GENERAL थे, इंडियन GOVERNOR-GENERAL, तो जो वो थे सी राजा गोपालाचार्य। तो लास्ट GOVERNOR-GENERAL थे इंडिया के। उसके बाद अगर बात करें तो 1950 के अंदर GOVERNOR-GENERAL की जो पोस्ट थी उसको टोटली ख़त्म कर दिया गया। तो 1950 के अंदर इस पोस्ट को ख़त्म कर दिया गया। लास्ट GOVERNOR-GENERAL बने जो इंडिया के वो थी सी राजागोपालाचार्य। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा वीडियो GOVERNOR-GENERAL Viceroy के रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट थे वो हमने डिस्कस कर लिए गए। Governor of Bengal, Governor-General of Bengal, Governor-General of India और Viceroy of India, सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी किस तरीके से टाइम के दौरान इन चीज़ों को कन्वर्ट किया गया, इन चीज़ों को चेंज किया गया, इस पोस्ट को चेंज किया गया और अगेन 1950 के अंदर इस पोस्ट को टोटली अबॉलिश कर दिया गया जब सी राजागोपालाचार्य GOVERNOR-GENERAL थे। उसके बाद कोई भी GOVERNOR-GENERAL उसके बाद नहीं बनाया गया। तो ये था फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो, सभी एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को अगर बात करें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। चाहते हैं अगर आप इस टाइप की और वीडियोस तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। तो thanks for watching this video, good bye and take care.